असलाम अलेकूम कैसे आप सब लोग में दर दुआ है कि पिल्कुल ठीक टाक हेल्दी हैपी और खुशबाश सेफ हो आपने घरों में तो भाई क्या बंदा है आज बंद रहा है हमारे यहां शामी कबाब और शामी कबाब की आज की सैटिंग बड़ी मुश्किल से हो यह आप देखी सकते हैं कि आज सेटिंग करने में मुझे बड़ा टाइम लगा चार कबाब और सेट नहीं हो पा रहे थे तो फाइनली सैट हो गए थे लेकिन आज हम बनाएंगे चिकन के शामी कबाब बहुत ही टिस्टी और जूसी और टेंडर बहुत मज़े के बनेंगे स्पाइस यह स्नैक्स में हमको बड़ा मज़ा आता है कि कभी शाम की चाय के साथ या कुछ खाने का दिल चाह रहा हो तो हम कबाब फ्राइ कर लेते हैं और यह बहुत ही मज़े के कबाब है इसको आपको फ्रीज करना पी सिकाऊंगी कि इसमें आपको इसको एक महीने के फ्रीज कर सकत चीकन और इसको मैंने चोटे चोटे या नहीं के एक ब्रेस्ट के तकरीबन चालपीस करके यह इसमें शामिल कर दिया और यह मैंने एक कप चनी की दाल को तकरीबन एक से दो गहने भूटे भी हो दिया था तो आप चाहें, तो जादा भी भी को सकते हैं, वह दाल पर डिपै प्यास को मैंने roughly तो चार पीसिस में कट आ ता क्योंकि एक टीबल स्पून इसमें दाले मैंने धनिये साबो धनिया और एक टीश्पूरी डाला सह मैंने साबोग जीरा अचा है इसको मिक्स किया और पर पाकी सारी चीज़ें जाएंगी मसाले तो इसमें मैंने शामिल करा है बस यह बहुत अच्छे बनेंगे और इस इस कॉंटिटी में तकरीब अरह से पंदरा बन जाएंगे कबाब आपके चोटे पैटी अच्छे से बन जाएंगे और स्टिक जो है वो दारचीनी की डाली है एक तेस पाट डाल दिया है और यह कुछ 8-10 लोंगे और 10-12 काली मिर्चे है दाली है और साथ से आठ मैने सुखी लाल मिर्च डालिए तो सुखी लाल मिर्च जाएं जाएं जादा करना चाहें तो कम और एक टी स्पून इसके अंदर मैंने नमक जामिल कर दिया है तो नमक भी आपने टेस्ट के मताबर कम या जादा कर सकतों को बॉल कि अच्छे से बीच में कि अगर आपको पानी की जुरूवत महसूस हो तो आप इसमें थोड़ा सा पानी शामिल कर सकते हैं लेकिन मुझे इसमें जुरूवत नहीं लगी थी और ये बिल्कुल देखें पानी अच्छी दरीके से होश्क हो गया है और अब मैं ये जो इसके बाकी चीजे हैं यानि चिकन को मैं अलग कर लूँगी और चिकन को मैं श्रेड़िट करके डालूगी इसकी छोट-छोटे पीस करके कभी भी चिकन के जब दिया की कबाब बनाये तो चिकन को कभी भी फुल करें आप चान चनी की दाल के साल फुल चॉप ना करें क्यूंकि उसके साथ वह बि अब मैं शामिल करूंगी इसके अंदर कुछ हरा मसाला तो एक मैंने प्याज ली चोटी सी और एक हरी मिचली है और इसके बाद थोड़ा सा हरा धनिया कोई आदा कप के करीब हरा धनिया लेकर मैंने अगर आप चाहें तो पौदीना भी डालें मैं पौदीना शामिल नहीं क चिकन भी हमारी अच्छी से ठंडी हो गई है और इसको मैं हाथ से रेषे बना लोगी इस तरीके से यह देखिया है यह फोग की मदद से करने यह हाथ से करते हैं अराम से ओ सारी करने के वाइस में हम शामिल कर देंगे तो इस तरह करने से बहुत ही अच्छे जो आपको बेषिए अफ़ी बाइन लिए बाइन यह हमारे मिक्सचर को बाइन कर देगा एक अटे को फेट के शामिल कर देगे और एक टेपल इस्पून में समें कॉन फ्लार कॉन स्टार्च भी डालूंगी और अगर कभी अशा हो कि आपको लगे क्या प्लाइन तो आप अटे को मट डा कई तुम स्वीट कर वर्लाइब वरा एक्रम स्वीट ना दीजेगा और इसके साथ ही मैंने ef tay lin करेंगे बहुत अच्छी तरह से आप चाहें तो हाथ से आप चाहें तो चम्मच से इसको अच्छी तरह से मिक्स करके इसमूज सटो बना लीजे अच्छा मैं आपको पहले भी रेसिपी एक पीफ शामी कबाब की दे चुकी हूं तो आप वो उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स म के लिए बहुत अच्छे हैं बहुत अच्छे बनेंगे कबाब इसमें मिर्चे आप कम कर दीजेगा या बच्छे अगर नहीं खाते हैं अगर नहीं वह ग्राइंड हुई है चौप यह तो आप निकाल सकते हैं काली मिर्च और लॉंग तो बस इसको अच्छी से देखें डो नहीं बनाए तो यह बहुत अच्छा लगेगा जब और फिर आप इसको लीजेगा अपने हाथ में जितनी ही आपको बॉल लेकर एक कबाब की शेप दीजेगा मैं अपनी हतेली यानि पाम की शेप के बराबर हमेशा बनाती हूं तो मेरे अच्छे कबाब बड़े-बड़े तो आप अगर चाहें तो छोटे कबाब बनाएंगे तो यह पंदर कबाब बन जाएंगे और इसके बाद इसको हम फ्रीज कर सकते हैं कि जहां ही कबाब रेडी होंगे इसके बाद इसको एक लेयर लगाए और इसके बाद उसके ओपर क्लिंग रखें के पास क्लिंग नहीं ह जब आपको फ्राय करना हो फौरी तर पर तो आप 10 मिनट क्लिये इसको फ्रिज में रखते हैं ताके वह अच्छे से सटल हो जाएंगे और फ्रीज हो थोड़े से स्थंडे होकर बहुत चे फ्राय होंगे और इस जगह पर आप फ्रीज कर सकते हैं इसी तरीके से जिसना मैंने और जब फ्रीज हो जाएंगे अच्छे तरीके से एक लेयर दूसी लेयर तो आप उनको किसी भी एयर टाइट कंटेनर में करके रख दीजेगा बस मैंने एक अंडे को फेटा अच्छे से काटे की मदद से और इसके अंदर हम इसको पहले हमने और गरम किया पांच से छे टे किसे आराम से शामिल कर देंगे हम ऑईल में तो दो कब आप एक टाइम पर बना रही हूं है इसको अच्छ पर दो से तीन मिंट तक पकने पकने दीजेगा इसको टूटने का डर होता जब एक साइट से यह अच्छे से गोल्डन फ्राय हो जाएंगे फिर इसको हम वह आपको दिख जाएगा खुद ही परस लाएगा कि आपको पलेटने का टाइम हो के तो देखिए एक साइट से किया अब यह टूटेंगे नहीं बहुत आराम से इसको आपने फो की मदद से या स्पून से जिससे भी आपको कमफर्टेबिल हो आप इसको पलेट दें और दोनों दो मिन्ट एक साइट से यह देखे इस तरह के गोल्डन फ्राइगर के हम निकाल लेंगे तो पस इस तरह से मैंने चारो कबाब बना लिए थे और बाकी के मैंने फ्रीज कर दिये थे यानि फ्रीजर में रखे उसको पहले अच्छे से अभी मैंने ट्रे में रख दिया अगर काउंटर पर रखे और उसके बाद आप तेल गरम करके अच्छा सा डी फ्राइग कर लिजे तो यह तयार है हमारे शामी कबाब चिकन लवर्स के लिए बहतरीन से शामी तयार हैं बच्छों के लंच बॉक्स के लिए बहुत अच्छे हैं बस इस मिर्चे कम कर दीजेगा तो बनाईए एक दफर जरू ट्राइ कीजेगा बहुत ही मज़े के कबाब बने हैं यह वाले तो मेरे साथ सद रहिएगा अच्छी अच्छी सी ऐसी बहुत साई रेसिपीस के लिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और रेसिपी पसंद आईए तो लाइक कीजेगा अच्छी अब तक के लिए टेक एर आला हाफिज